गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों को कॉपिंग विद मैथमेटिक्स फोबिया के बारे में बताऊँगा। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मैथमेटिक्स फाउंडेशन होती है किसी भी साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल डिस्कवरी की, क्योंकि मैथमेटिक्स एक लॉजिकल कॉन्सेप्ट डेवलप करने में बड़ी हेल्प करती है, इसलिए मैथमेटिक्स को इन टेक्नोलॉजिकल और साइंटिफिक डिस्कवरीज के जननी कहा जाता है। हालाँकि ये अलग बात है कि मैथमेटिक्स के जैसे ही वर्ड सामने आते हैं, हम मैथ्स का नाम देते हैं, वैसे ये चार पाँच वर्ड्स बच्चे के अंदर एक इमोशंस पैदा कर देते हैं। वो इमोशंस डिसलाइक का, एंजाइटी का और सीधा सीधा मैथमेटिक्स से अपने फेयर को दिखाता है। इसका मतलब है कि अधिकांश बच्चे मैथमेटिक्स से डरते हैं। यदि आप देखेंगे खासतौर से विजुअल इंपेयरमेंट की फ़ील्ड में, तो विजुअली इंपेयर्ड बच्चे मैथमेटिक्स को एक लेवल के बाद छोड़ देते हैं। जैसे कि सीबीएसई में क्लास टेंथ के बाद कंपलसरी नहीं होता मैथमेटिक्स लेना, तो मैथमेटिक्स वो छोड़ देते हैं जनरली। आज ज्यादातर स्कूल्स में एट्थ क्लास के बाद भी मैथमेटिक्स पर फोकस नहीं करते हैं, या फिर उनके पास ऑप्शन होता है कि वो मैथमेटिक्स या संस्कृत ले सकते हैं, तो अधिकांश बच्चे मैथमेटिक्स का दूसरा ऑप्शन ले लेते हैं इसी फेयर की वजह से, इसी समस्या की वजह से कि उन्हें इन सब चीजों में समस्या का सामना करना पड़ता है। मैथमेटिक्स से उन्हें काफी एनकाउंटर करना पड़ता है, मैथमेटिक्स को लाइक नहीं करते। मैथमेटिक्स के जो एंजाइटी है उसका सीवियर फॉर्म होता है फोबिया। फोबिया का मतलब होता है कि बच्चे के अंदर अपने आप ही एक डर महसूस होने लगता है कि वो किस तरह से मैथमेटिक्स को कर पाएगा या मैथमेटिक्स किस तरह से उसके सिलेबस के करिकुलम का एक पार्ट जो है उसे वो किस तरह से कंप्लीट कर पाएगा। जैसे कि डेफिनेशंस में ये बताया गया, feeling of anxiety and tension that interfere with the manipulation of numbers and the solving of mathematics problem is a wide variety of ordinary life and academic life is called mathematics phobia. यानी कि जैसे ही बच्चे के अंदर मैथमेटिक्स के प्रति चिंता या टेंशन आती है, और ये टेंशन कब आती है? जब वो मैथमेटिक्स से रिलेटेड एक्टिविटीज को या नंबर से रिलेटेड काम करने को या नंबर से रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करने शुरू करता है, तो ये प्रॉब्लम्स रिफ्लेक्ट होने लगती है। और ये प्रॉब्लम्स उसके ऑर्डिनरी लाइफ में किस तरह से प्रभाव प्रभाव डालती है, ये भी मैथमेटिक्स फोबिया का एक अच्छा सा एग्जाम्पल है कि मैथमेटिक्स के द्वारा वो अपनी ऑर्डिनरी लाइफ और एकेडमिक लाइफ में जो जो मैथमेटिक्स से रिलेटेड एक्टिविटीज होती है उसमें किस तरह से बच्चे को समस्या का सामना करना पड़ता है उसको दिखलाती है ये डेफिनेशन।
किस तरह से हम कोप अप कर सकते हैं मैथ्स फोबिया को, इसके बारे में सबसे पहला recognise the symptom of math phobia. सबसे पहले मैथ के फोबिया को आप रिकॉग्नाइज करना बहुत जरूरी है। जब तक हम किसी चीज को रिकॉग्नाइज नहीं कर पाएँगे, जब तक हम किसी चीज को पहचान नहीं पाएँगे, तब तक हम उसे कॉप अप नहीं कर पाएँगे। एक विजुअली इंपेयर्ड बच्चा एंग्जियस हो जाता है, फ्रस्ट्रेट हो जाता है जब वो मैथमेटिकल नंबर्स को डील करता है और उसे फोबिया होने लगता है। There are four common symptoms that helps you recognise the mathematics phobia. चार तरह के सिम्टम्स होते हैं जिसके आधार पर आप मैथमेटिक्स फोबिया को आइडेंटिफाई कर पाते हैं या पहचान पाते हैं। नंबर वन, पैनिक। पैनिक में जब कभी कोई विजुअली इंपेयर्ड बच्चा अपने आप को बड़ा हेल्पलेस महसूस करता है या उससे डरता है जब वो मैथमेटिक्स की क्लासेस में जाता है, टेस्ट कर देता है, क्विजेज में जाता है या होमवर्क में जाता है, तो बच्चे को, बच्चा अपने आप को हेल्पलेस या डर का महसूस हो, होता है, तब वो लगता है कि वो पैनिक है बच्चे का। दूसरा है paranoia. If a child think that he is the only person in the world who can't do the math problems and that everyone else is smarter than him. यदि कोई बच्चा ऐसा सोचता है कि केवल वही एक ऐसा बच्चा है जो मैथमेटिक्स के उस काम को नहीं कर पाएगा या उस प्रॉब्लम को सोल्व नहीं कर पाएगा और बाकी सब कर लेते, उसे बोलते पैरोनिया। पैसिव बिहेवियर, यदि कोई बच्चा अपने आप को गिव अप कर दे कि मैं बिल्कुल नहीं पढ़ पाऊँगा, और वो ये कहता है कि आ, वो केवल वो ही ऐसा बच्चा है जो कि किसी भी चीज को नहीं कर सकता है, उसे कहते हैं कि passive behaviour. If the child give up on trying to learn and understand mathematics entirely because he feels that he was just not smarter enough, इसका मतलब है कि वो बच्चा के अंदर पैसिव बिहेवियर आ गया है मैथमेटिक्स से रिलेटेड। और लैक ऑफ कॉन्फिडेंस, यदि किसी बच्चे को ये लगता है कि उसके पास किसी क्वेश्चन का, किसी समस्या के दो हल हैं और उन दो हलों में कंफ्यूज होता है, तो वो ये कहता है, और उसके अलावा उसे लगता है कि जो दूसरे ओर है उन लोगों के पास, सबके पास इसका सॉल्यूशन है, तो वो आ जाता है लैक ऑफ कॉन्फिडेंस में, जिसका मतलब ये है कि बच्चे के पास किसी समस्या के दो समाधान हैं, दो आंसर हैं और वो कॉन्फिडेंस नहीं है कि कौन सा सही है, तो ये हम बोलते हैं कि लैक ऑफ कॉन्फिडेंस में आता है। तो ये चार सिम्टम्स होते हैं जिसके आधार पर ये कहा जा सकता है कि बच्चे के मैथमेटिक्स फोबिया को पहचाना जा सकता है इन चारों सिम्टम्स के आधार पर। दूसरा, एक्नॉलेज your math math anxiety.
मैथमेटिक्स जो एंजाइटी है, जो फोबिया है, उसे पहचानना बहुत ज़रूरी है। अगर वो अगर हम उस मैथमेटिक्स के प्रॉब्लम को नहीं पहचान पाते हैं या फिर हम उसे एक्नॉलेज नहीं कर पाते कि हम ये नहीं कह पाते कि भी नहीं, मुझे इस मैथमेटिक्स से प्रॉब्लम है तो कभी भी हम मैथमेटिक्स की फोबिया को कोप अप नहीं कर पाएँगे। इसका मतलब यह है कि कोई भी विजुअली इम्पेयर्ड बच्चा जिसे मैथमेटिक्स से फोबिया है, उसे पहले ये एक्नॉलेज करना पड़ेगा, उसे ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि उस बच्चे को मैथमेटिक्स से समस्या है या उसे मैथमेटिक्स से प्रॉब्लम है या मैथमेटिक्स में उसकी वीकनेस है। नंबर थ्री आता है sign up for proper level of maths course, यानी कि उस बच्चे को एक लेवल पर रखना। जनरली क्लासरूम के अंदर कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत जल्दी अपने क्वेश्चंस को सॉल्व कर देते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो एवरेज टाइम में सॉल्व करते हैं, और कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा टाइम लेते हैं मैथमेटिक्स प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। ये होता क्यों है? इसका रीजन ये है कि सभी बच्चों में अपनी अपनी इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं, उनकी अपनी अपनी डिफरेंट एबिलिटीज होती है जिसके आधार पर वो क्वेश्चंस को सॉल्व कर देते हैं। इसका मतलब यह है कि आपको जब आप मैथमेटिक्स के फोबिया को खत्म करना चाहते हैं तो ज़रूरी है कि आपको इन तीनों स्टेजेस में से किसी एक स्टेज पर आपको रखना पड़ेगा। आप किसी से कंपेयर नहीं कर सकते कि मुझे जो सबसे फास्टेस्ट बच्चा है जो बहुत जल्दी क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेता है और मैं थोड़ा लेट सॉल्व करता हूं, इसका मतलब मुझे मैथमेटिक्स फोबिया है। नहीं, अगर आपको अपने लेवल पे आपको पता है कि आप अन्य बच्चों के साथ उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में समय लेते हैं, इसका मतलब कि आप एक, आपने अपना एक लेवल डिसाइड कर लिया कि आप ऐसे बच्चे नहीं हैं जो बहुत जल्दी या बहुत स्पीड से कोई क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, और आप ऐसे भी नहीं हैं कि आप बहुत ज्यादा टाइम लगाते हैं। ये अलग चीज होती है उन बच्चों के लिए जो मिडिल में होते हैं या जो एवरेज बच्चे होते हैं कि जब कभी डिफिकल्ट या एडवांस क्वेश्चंस उन्हें दे दिए जाते हैं तो थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, मगर इसका मतलब ये कभी नहीं होता है कि उन्हें मैथमेटिक्स फोबिया है। Number four, interaction with the mathematics teachers and discuss the issues related to the mathematics problem. यदि बच्चे को मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम है, यदि बच्चे को मैथमेटिक्स से मैथमेटिक्स में समस्या का सामना करना पड़ रहा है, तो वो बहुत जरूरी है कि बच्चा अपने टीचर के साथ इंटरेक्ट करे, बच्चा अपने टीचर के साथ इंटरेक्ट करके अपनी समस्याओं को बताए, अपनी लिमिटेशन को बताए, अपने फोबिया को बताए, अपनी सारी समस्याओं को टीचर के साथ डिटेल में डिस्कस कर सके।
ताकि टीचर के द्वारा कोई ऐसा मॉड्यूल या कोई स्ट्रेटजी, कोई या इस तरह का मेथड अडॉप्ट किया जाए ताकि बच्चे की मैथमेटिक्स प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके या मैथमेटिक्स के फोबिया को कम कर सके। ये सब चीजें क्लासरूम के अंदर या क्लासरूम के बाद भी रेमेडियल टीचिंग के द्वारा, टीचर के द्वारा इस तरह की एक्टिविटीज ऑर्गेनाइज की जा सकती हैं। नंबर पांच, ask question when you don't understand. यदि आपको कोई मैथमेटिक्स में समस्या आती है और आप, तो ये बहुत जरूरी होता है कि आप क्वेश्चन पूछें। सामान्य तौर पर बच्चा मैथमेटिक्स की क्लास में इसलिए क्वेश्चन नहीं पूछ पाता है, किसी भी क्लास में इसलिए क्वेश्चन नहीं पूछ पाता है कि उसे लगता है कि उसके अलावा क्लास में सभी बच्चों को उसका आंसर पता है, मगर क्लासरूम में टीचर को और बच्चों को, उन दोनों के बीच की अंडरस्टैंडिंग इस तरह की होनी चाहिए कि बच्चे में इतना कॉन्फिडेंस डेवलप करे कि अगर कोई क्वेश्चन रेज करना हो, कोई क्वेश्चन पूछना हो तो वो टीचर से क्लासरूम के अंदर पूछ सके। अगर टीचर को लगे कि बच्चा कहीं हेजिटेट कर रहा है तो बच्चे को खुद उठाकर मैथमेटिक्स कुछ भी प्रॉब्लम से रिलेटेड चीजें होती है या मैथमेटिक्स से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती है, उन प्रॉब्लम्स के बारे में बच्चे को से पूछे। एक गुड टीचर के ये रहता है कि वो इन सब चीजें को डील करे, मगर टीचर को तब तक नहीं पता चल पाएगा कि किसी बच्चे को किसी कॉन्सेप्ट को समझने में समस्या आ रही जब तक कि बच्चा खुद अपने आप नहीं बताएगा। जबकि बच्चे को ऐसा लगता है कि वो बड़ा एम्बेरस फील कर रहा है, मगर इसके लिए जरूरी है कि यदि बच्चा टीचर से कक्षा के अंदर कोई क्वेश्चन पूछता है या अपना डाउट क्लियर करता है तो वो डाउट हो सकता है कि क्लास के अन्य बच्चों के साथ भी हो और इसी के आधार पर एक बच्चे के द्वारा क्लास के अन्य बच्चों को भी उस कॉन्सेप्ट के बारे में टीचर से पता लग जाए या क्लैरिफिकेशन मिल जाए। Thank you very much.